प्यारे बच्चों, मैथमेटिक्स के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज का जो प्रॉब्लम जो है वो Number System चैप्टर से रिलेटेड है। आपको क्या करना है कि ये जो चीज़ें जो दी गई हैं ना, इनको जो है आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में रखना है। जैसा कि पहला जो देख रहे हो वो क्यू रूट टू है, दूसरा अंडर रूट थ्री दिया गया है और तीसरा है सिक्स रूट फाइव। तो सबसे पहले आप ये देखो कि इनके जो रूट का जो ऑर्डर है ना वो सेम नहीं है, रूट का ऑर्डर डिफरेंट है। तो सबसे पहले आपको जो है रूट के ऑर्डर को सेम करना होगा। अब पहले एक प्रॉपर्टी मैं आपको समझा देता हूँ मैं। जैसे देखो इसको हम लोग बोलते हैं एन रूट ए बोलते हैं, क्लियर। और ये जो है ये क्या है, ये रूट का ऑर्डर है। तो अगर आप रूट हटाते हैं तो जो रूट का जो ऑर्डर होगा, मान लो अभी तो मैंने रूट हटा दिया, लेकिन जो अभी इसमें रूट का जो ऑर्डर है ना वो रूट हटने के बाद सीधे रेसिप्रोकल में ऐसे लिखा जाता है, ए पे पावर वन अपान एन लिखा जाता है। तो उसी तरीके से जब आप यहाँ पे देख रहे हो कि पहला दिया गया है क्यू रूट टू दिया गया है, ठीक है ना। तो क्यू रूट टू को हम क्या लिख सकते हैं, क्यू रूट टू को लिख सकते हैं टू पे पावर वन अपान थ्री लिख सकते हैं। और उसके बाद जो दिया गया है अंडर रूट थ्री दिया गया है, ठीक है ना, तो इसको लिख सकते हैं थ्री पे पावर वन अपान टू। उसके बाद दिया गया है सिक्स रूट फाइव, तो इसको लिख सकते हैं फाइव पे power one upon six. I hope इतना जो मैंने बताया है ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब आपको करना क्या है कि अब चलिए यहाँ पे ध्यान से आप समझिएगा जिस चीज़ को मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। यहाँ देखो जो आप टू पे पावर, थ्री पे पावर और फाइव पे पावर जो देख रहे हो ना, तो डिनोमिनेटर क्या है सबका अलग अलग है, किस, किसी का थ्री है, किसी का टू, किसी का सिक्स है। तो सबसे पहले आप क्या करिए कि इनके डिनोमिनेटर्स को इक्वल कर लीजिए। अब इक्वल करने का तरीका क्या है कि डिनोमिनेटर का आप एलसीएम ले लीजिए। तो आप जब अगर आप थ्री टू एंड सिक्स इनका जब आप एलसीएम निकालोगे, एलसीएम को बोलते हैं लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, तो इसका जो आंसर जो आएगा वो सिक्स आएगा। अब आपको करना क्या है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे दिया गया वन अपान थ्री, तो इसका सिक्स डिनोमिनेटर करने के लिए इसमें टू से नीचे मल्टीप्लाई, तो आपको ऊपर भी करना होगा। उसी तरीके से जब वन अपान टू दिया गया है तो इसमें आप जो है अब टू में किससे मल्टीप्लाई करोगे, थ्री से करोगे, तो थ्री से यहाँ कर लो और थ्री से ऊपर भी कर लो। उसी तरीके से नीचे तो ऑलरेडी सेम है ही है। तो अब इससे क्या होगा, आप लिख सकते हैं टू पे पावर टू बाई सिक्स, कॉमा थ्री पे power three by six comma five पे power वन बाई सिक्स। अब चूँकि देखो सबका डिनोमिनेटर सेम हो चुका है, अब इस रिजल्ट को क्या लिख सकते हैं, इस रिजल्ट को ये भी लिख सकते हैं टू स्क्वायर लिख करके power वन अपॉन सिक्स लिख सकते हैं, कॉमा थ्री पे power थ्री लिख करके इसको ब्रैकेट में क्लोज कर दीजिए और बाहर power वन अपॉन सिक्स कर दीजिए, कॉमा फाइव पे power वन अपॉन सिक्स, यहाँ देखिए अपान छूट गया था। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इतना स्टेप समझ में आ गया होगा। अब हम लोग अगला स्टेप देखते हैं। तो चलिए इसको हम लोग थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं, थोड़ा जगह हो जाए। और भी इम्पोर्टेंट वीडियोस अगर आपको देखनी है तो वीडियो के एंड में मैंने जो प्लेलिस्ट दे रखे हैं या ऊपर आई बटन पे आपको दिख रहा होगा, उनको आप ज़रूर वॉच कर लीजिएगा। अब पहले एक प्रॉपर्टी पहले आप समझ जाइए। देखो आपको मैंने जब बताया था कि अगर एन रूट ए है तो इसको हम ए पे power वन अपान एन लिख सकते हैं। तो आपको ये भी समझना होगा कि जब ए पे power वन अपान एन है तो हम इसको हम ये भी हम लोग लिख सकते हैं। तो अब चूँकि यहाँ पे power वन अपान सिक्स है, इस पे power भी वन अपान सिक्स है, सब पर वन अपान सिक्स हो ही गया है, तो उसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं। चलिए दूसरे पेज पे मैं बता देता हूँ मैं, यहाँ देख लीजिए, जैसे कि टू स्क्वायर पे power अगर वन अपान सिक्स है तो इसको आप ऐसे लिख दीजिएगा सिक्स रूट लिख करके, और टू का स्क्वायर कितना हो गया, फोर हो गया। अब यहाँ देखो ये जो दिया गया है थ्री पे power थ्री, इसका भी होल power वन अपॉन सिक्स है, तो आप लिख दीजिएगा क्या, थ्री पे power थ्री और इसका होल power वन अपॉन सिक्स था, तो इसको लिख सकते हैं क्या, सिक्स, सिक्स रूट लिख करके और थ्री का क्यू लिख लीजिए। और उसके बाद से जो अगला इसमें जो, जो ये वाला जो था, कहाँ गया ये वाला फाइव पे power वन पॉइंट सिक्स, तो सीधे जो है इसको आप क्या लिख सकते हैं, फाइव पे power वन अपॉन सिक्स को आप सिक्स रूट फाइव भी लिख सकते हैं। अब देखो सबका रूट अब सेम हो चुका है, यहाँ भी रूट सिक्स है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो जब सबका सेम हो चुका है तो अब आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखते समय क्या करते हैं, पहले बड़ी वैल्यू, फिर उसके बाद से उसकी छोटी वैल्यू, फिर सबसे छोटी वैल्यू लिखते हैं। तो यहाँ पे देखो इसका रिजल्ट जिस पे मैंने डबल ट्रिक किया है, तो चूँकि थ्री power थ्री कितना होता है, ट्वेंटी सेवन के बराबर ही होता है, तो इसको हम लोग ट्वेंटी सेवन लिख देते हैं। तो अब इन सब में जो बड़ा जो रिजल्ट है वो आपका यही वाला है आपका। तो सबसे पहले आप सिक्स रूट ट्वेंटी सेवन लिखिएगा, फिर इससे छोटी जो रिजल्ट है वो सिक्स रूट फाइव का है, तो सिक्स रूट फाइव कर लीजिएगा। और उसके बाद जो है आप क्या करेंगे, सिक्स रूट फाइव कर लीजिएगा।
आई होप को इतना समझ में आ गया होगा। अब चूँकि ये चीज़ें तो आपने कर ली हैं, लेकिन एक्चुअल में अब जो रिज़ल्ट जो है वो किसका क्या था ये आपको ध्यान से समझना है। तो जो सब अब ये आपको सोचना होगा कि ये जो आपने सिक्स रूट ट्वेंटी सेवन जो लिखा है ये किसका रिजल्ट था। तो चलिए मैं पहले पेज पे देख लीजिए, पहले, आ, पहले पेज पे आइए। तो जो ये जो यहाँ देखिए ये वाला आपको हिस्सा दिख रहा होगा, क्यों दिख रहा है ना ये वाला, तो ये किसका है, ये देखो ये जो था इस अंडर रूट थ्री के लिए था। तो आप जो है सबसे पहले क्या लिखेंगे, सबसे पहले जो है लिख देंगे अंडर रूट थ्री, यानी सबसे बड़ा तो अंडर रूट थ्री है, कॉमा कर दें। उसके बाद से सिक्स रूट फाइव, अब ये सिक्स रूट फाइव किसके लिए था, तो चलिए यहाँ देखिए ये जो सिक्स रूट जो फाइव जो था ना, ये तो ऑलरेडी यहाँ पे दिया ही गया है, तो इसको सीधे आप सिक्स रूट फाइव लिख दीजिएगा। उसके बाद जो है लास्ट का जो पोर्शन जो था वो क्या रह गया, अब सीधे जो है क्यू रूट टू रह गया। तो अब जो है इसके बाद जो है सबसे छोटा जो होगा वो क्यू रूट टू हो जाएगा। तो आपने ये देखा कि कैसे इसको लिखना है। अब इसी के ऊपर जो है मैं एक क्वेश्चन आपको दे देता हूँ, मैं उसको आप ज़रूर करके बताइएगा कि उसका आंसर क्या आएगा। तो चलिए मैं एक क्वेश्चन जो है मैं यहाँ पे तीसरे पेज पे इंक्लूड कर दे रहा हूँ। मैं आपको मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, मैं आपको क्या करना है कि इसको ascending ऑर्डर में लिखना है, यानी ये है six root six comma Q root seven है कॉमा और ये फोर रूट एट है। तो आपको क्या करना है, इनको जो है ascending ऑर्डर में लिखना है। किस फॉर्म में, ascending ऑर्डर में। तो आप जो है इसको करके और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या आपका आंसर आया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।